श्रोताओं, आज अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस है और आज इस महत्वपूर्ण अवसर पर हमारे बीच एक दृष्टि दिव्यांग श्री राजेंद्र सिंह नेगी हैं, जो कि आईटी और एटी एजुकेटर हैं। आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है राजेंद्र जी।
धन्यवाद सर, सभी श्रोताओं को मेरा भी नमस्कार।
हम सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि आपका जन्म कहाँ हुआ और आपका बचपन कैसे बीता?
आ, मेरा जन्म जो है असम में हुआ। हालांकि मैं बेसिकली उत्तराखंड का रहने वाला हूँ, लेकिन फादर के जॉब के कारण से हम असम में ही ज़्यादा रहे और वहाँ दीमापुर एक जगह है, वहाँ पर मेरा जन्म हुआ और बचपन असम में ही बीता। हालांकि बाई बर्थ ही मेरे जो आई में प्रॉब्लम है वो हो गई थी और फिर इस तरह से धीरे धीरे चलता रहा लाइफ।
जी, पढ़ाई?
पढ़ाई की बात करूं तो क्योंकि दृष्टि दिव्यांगता यानी कि थोड़ा सा अल्प दृष्टि हम बोल सकते हैं, है ना, तो वो मेरे पास बचपन से आ गई थी और बचपन में ऑपरेट भी हुआ, जो हो सकता था इलाज वो हुआ। उसके बाद मैंने अपनी पढ़ाई केंद्रीय विद्यालय से ही किया। ये मैंने डिस्ट्रिक्ट डिब्रूगढ़ है एक, वहाँ पर केंद्रीय विद्यालय है उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर, मोहनबाड़ी नाम का जगह है जहाँ एयरपोर्ट भी है, तो रेफरेंस के लिए मैं बता देता हूँ। तो वहाँ से मैंने टेंथ तक किया और उसके बाद में एक वहीं पर दूसरा एक एयरपोर्ट स्टेशन है, वहाँ से फिर मैंने केंद्रीय विद्यालय से ही ट्वेल्थ तक किया। तो इस दौरान कई लोगों को ये जानना होगा कि भाई कैसे मैंने शिक्षा ग्रहण किया, क्योंकि दृष्टि बाधित होने के कारण से कई प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसमें मैं अपने दोस्तों का बहुत बहुत आज भी इस रेडियो के माध्यम से भी धन्यवाद करना चाहूँगा कि फॉर एग्जाम्पल पहले हमारे ज़माने में ब्लैक बोर्ड हुआ करते थे, तो उसमें हाँ लिखते थे। आजकल तो white board, green board, smart board सब आ गए हैं। तो उतना पहले उस समय टेक्नोलॉजी नहीं था उस समय। तो उस समय जो मेरे फ्रेंड हैं वो ब्लैक बोर्ड में जो लिखे होते थे वो जो है अपने आप भी लिखते थे और थोड़ा सा ऊंचा बोलते थे ताकि मैं भी सुनूं और मैं उसको बड़े बड़े अपने स्टाइल में लिखूं। तो इस तरह से उन्होंने मुझे बहुत हेल्प किया और एक इंक्लूसिव सेटअप में मुझे इस तरह से पढ़ने का मौका मिला। तो उनके कोऑपरेशन से और मेरी कुछ मेहनत से, घर वालों के सहयोग से मैं इंक्लूसिव सेटअप में ही शुरुआत से पढ़ता रहा।
जी।
जब ट्वेल्थ मैंने पास किया तो उसके बाद फिर मैंने अपने जो ग्रेजुएशन है वो गोपेश्वर है जो चमोली में है, है ना, वहाँ से किया और उसके बाद मैं एलएलबी किया, लॉ ग्रेजुएशन भी किया और फिर एमएसडब्ल्यू किया और कुछ नेटवर्किंग के कोर्स भी किए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड।
हम्म हम्म।
और फिर जब अब इस संस्थान में जुड़ने की बात है तो मैं 2006 से ही इस फील्ड में काम कर रहा हूँ। पहले मैंने दिल्ली एक national association for the blind NGO है, वहाँ पर काम किया 2006 से 9 तक। 2009 से 12 तक मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी में काम किया इसी फील्ड में।
आज आप एक विभाग में हैं, पहले उसे एनआईवीएच कहा जाता था, अब इसके नाम में कुछ परिवर्तन हुआ है?
हाँ जी, अब N I E P V D हो गया है, national institute for the empowerment of person with visual disabilities.
तो इससे कैसे जुड़ा हुआ, इस विभाग में कैसे आप आए?
क्योंकि मैं इस फील्ड में काम कर ही रहा था और उत्तराखंड में मैं रहने वाला हूँ, तो यहाँ जॉब निकली और पहला ये पोस्ट है जहाँ तक मुझे लगता है भारत का जो असिस्टिव टेक्नोलॉजी के लिए डेडिकेटेड पोस्ट है। तो मैं इस फील्ड में काम ही कर रहा था तो मुझे अपॉर्चुनिटी मिल गई और मैं यहाँ आ गया।
जैसे आपने एमएसडब्ल्यू की बात की, उससे पहले आपने कौन से विषयों का अध्ययन किया?
उससे पहले मैंने एलएलबी किया, लॉ ग्रेजुएट हूँ मैं। और ये बात अलग है क्षेत्र में नहीं गया क्योंकि मेरा ऑब्जेक्टिव यही था कि मैं कुछ दृष्टि दिव्यांगता के क्षेत्र में ही काम करूँ या डिसेबिलिटी के क्षेत्र में काम करूँ। तो इसका भी एक रोचक कहानी है कि जब मैं गया तो था मैं कि भाई अपने आप को थोड़ा इंडिपेंडेंट बना के, क्योंकि जितना मैं IT में जाऊँगा उतना अच्छा इंडिपेंडेंट हूँ। लॉ तो मैंने कर लिया, लेकिन इंडिपेंडेंट स्किल डेवलप करने के लिए मैं नैब गया था आर के पुरम में जो है दिल्ली में। तो वहाँ मैंने देखा कि जो दृष्टि दिव्यांग जन भी है वो वहाँ पर जॉब की तलाश कर रहे हैं, मतलब इस फील्ड को छोड़ रहे थे जो वहाँ टीचिंग कर रहे थे। आज मेरे साथ के कई लोग हैं जो बैंक में काम कर रहे हैं, वो असिस्टेंट मैनेजर और कई अच्छे अच्छे पोस्ट में चले गए। लेकिन मैंने उस समय सोच लिया था कि मुझे इसी फील्ड में काम करना है, इस फील्ड के लिए काम करना है, जो मेरे पास थोड़ा बहुत दृष्टि है, इसका फायदा अगर मैं पूर्ण दृष्टिबाधित व्यक्ति है उनको दे पाऊँ तो एक अच्छा काम भी हो सकता है और मेरा इंटरेस्ट भी हो सकता है। तो इस तरह से मैं इस फील्ड में लगातार चलता रहा और आगे जो है फिर यहाँ आगे 2012 से।
अब हम जानना चाहेंगे आपसे राजेंद्र जी कि ये असिस्टिव टेक्नोलॉजी है क्या?
देखिए, होता क्या है सामान्यतः एक मैं एग्जाम्पल के माध्यम से बताता हूँ ताकि श्रोताओं को आसानी से समझ में आ जाए। कंप्यूटर है, कंप्यूटर अगर देखा जाए तो देखकर माउस से यूज करते हैं, है ना। तो दृष्टि दिव्यांगजन उसको ग्रहण नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको दिखाई नहीं दे रहा है। तो हम उसी कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर डाल देते हैं जो हमें बोल के सुनाता है कि कहाँ पर क्या हो रहा है, कहाँ पर वर्ड आ रहा है, क्या किस तरह से टाइप जो कर रहे हैं वो हमें सुना देता है। तो इस प्रकार से जो ऐसा जो सॉफ्टवेयर जो हम डालते हैं जो कि बोल के हमें सुना देता है, उसी को हम असिस्टिव टेक्नोलॉजी कहते हैं। यानी कि वही कंप्यूटर, उसी कंप्यूटर को एक सामान्य टेक्नोलॉजी को यूज करने के लिए जो हम विशेष टेक्नोलॉजी का सहारा ले रहे हैं एक असिस्टिव के रूप में, सहयोग के रूप में, तो उसी को हम असिस्टिव टेक्नोलॉजी कहते हैं। और इतना ही नहीं, केवल कंप्यूटर में नहीं, आज जो मोबाइल भी विजुअल इम्पेयर्ड चला सकते हैं और प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, अच्छे अच्छे जगह पर कंप्यूटर में काम कर रहे हैं, बैंक में भी कंप्यूटर यूज कर रहे हैं। तो इस तरह से जो असिस्टिव टेक्नोलॉजी के मदद से काफ़ी मतलब IT के फील्ड में काफ़ी एक रेवोल्यूशनरी चेंज हो रहा है।
जी, यदि आपके विभाग की बात की जाए तो वहाँ पे किस तरह से और कौन है वो लोग जिनको आप सिखा रहे हैं?
हमारा जैसे कि नाम ही है National Institute for the Empowerment of Visual Impairment, है ना। तो हम पर्सन विद विजुअल इम्पेयरमेंट को ट्रेनिंग देते हैं और उसमें हम कंप्यूटर ट्रेनिंग हमारा एक कौशल विकास योजना के अंतर्गत है, जिसमें हम एक साल का कंप्यूटर ट्रेनिंग जो कि आईटीआई के लेवल का है और एनसीवीटी से एफिलेटेड है। साथ ही साथ हमने कुछ असिस्टिव टेक्नोलॉजी के स्पेशली डिजाइन ट्रेनिंग भी चला रहे हैं हम, जिससे कि पर्सन विद विजुअल इम्पेयरमेंट एक इंडिपेंडेंट वे में काम कर सके, लिख पढ़ सके, अपना आगे के हायर एजुकेशन कर सके independently as far as possible. तो उसके अलावा हमारे पास M Ed, B Ed, special M Ed, B Ed, D Ed, psychology के भी कई कोर्सेज अभी चल रहे हैं हमारे यहाँ पर, और आने वाले समय में और एक दो कोर्स आने वाला है जैसा एम एस डब्ल्यू इन डिसेबिलिटीज़। और इसके अलावा छोटे बच्चों के लिए स्कूल हैं, वो भी विजुअल इम्पेयर्ड के लिए हैं, वन से लेकर ट्वेल्थ तक।
तो अब हम जानना चाहेंगे आपसे कि दिव्यांगता को आपने किस रूप में लिया? आपने तमाम बाधाओं को पार किया, जो भी अवरोध थे, और आप इस मुकाम पर पहुंचे, तो क्या मानते हैं दिव्यांगता को? जैसे आज ये शब्द दिया गया है, गढ़ा गया है प्रधानमंत्री जी द्वारा और काफ़ी प्रचलन में आ गया है ये शब्द, आपकी क्या सोच है?
देखिए, दिव्यांगता जो शब्द है वो एक सकारात्मक पहलू को दिखाता है और एक सकारात्मकता की ओर हम बढ़ें इसलिए दिव्यांगता का इस्तेमाल किया गया होगा और मैं भी ऐसा ही मानता हूँ, क्योंकि देखिए अब पहले जो लोग सोचते थे कि दिव्यांगता या पहले विकलांगता यूज़ करते थे तो ये सोचते थे कि समाज में उनको इसलिए प्रॉब्लम है क्योंकि उनमें ऑलरेडी दिव्यांगता है, डिसेबिलिटी है। मतलब मान लीजिए किसी को आई प्रॉब्लम है तो आई प्रॉब्लम होने के कारण से समाज में प्रॉब्लम है, ये मानते थे। लेकिन जिस तरह से हम अब विचारधाराओं में चेंज कर रहे हैं, सोशल मॉडल आ रहा है, तो अब हम ये सोचते हैं कि दिव्यांगता के कारण किसी दिव्यांगजन को प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि समस्या इसलिए है क्योंकि समाज में उनके अनुरूप एक्सेसिबिलिटी पर ध्यान नहीं दिया गया है। उदाहरण के लिए ले लेते हैं, एक स्टेज है, प्रोग्राम हो रहा है, अगर वहाँ पर एक व्हीलचेयर यूजर है वो नहीं जा सकता अगर वहाँ सीढ़ियाँ हैं। अगर उसी स्टेज में रैंप हो जाए तो लोकोमोटर डिसेबिलिटी है या व्हीलचेयर यूजर है वो आसानी से अपने व्हीलचेयर को लेकर जा सकता है। तो क्या था, समाज की सोच में अंतर आ गया है। अगर समाज दिव्यांगता के प्रति, उनकी एक्सेसिबिलिटी के प्रति सोचे तो मुझे नहीं लगता कि प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। तो समस्या दिव्यांगता के कारण नहीं है, वो समाज में जो सोच अभी बदल रही है धीरे धीरे, लेकिन तो उस सोच में अभी पर्याप्त सोच ना होने के कारण एक्सेसिबिलिटी के प्रति, उसी कारण मुझे लगता है कि समस्या है।
जिन लोगों को आप ट्रेनिंग दे रहे हैं उनके मनोबल में, उनके आत्मविश्वास में कितना परिवर्तन आप देख रहे हैं असिस्टिव टेक्नोलॉजी के माध्यम से?
देखिए, पहले जब वो हमारे पास आते हैं, हमारे पास कई अलग-अलग केसेस में आते हैं। कुछ लोग तो पहले से ही दृष्टिबाधित होते हैं बचपन से ही, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बाद में एक्सीडेंट के कारण हो जाते हैं। आप सोचिए, जो अपने कैरियर के पीक अवस्था में रहते हैं, बहुत अच्छे काम कर रहे होते हैं, लेकिन अचानक वो ब्लाइंड हो गया या विजुअली इम्पेयर्ड हो गए, तो ऐसे कंडीशन में वो क्या सोच रहा होगा, उसको बहुत प्रॉब्लम होती है, मानसिक पीड़ा उसमें बहुत होती है। तो ऐसे कंडीशन में हम उनको ट्रेन करते हैं और ट्रेन करने का जब वो धीरे धीरे लगता है उनको कि हम कुछ कर सकते हैं इंडिपेंडेंटली, तो जैसे जैसे वो हम ट्रेन करते हैं वैसे वैसे वो इंडिपेंडेंट होने की ओर सोच रहे होते हैं और इसमें आप देखोगे आत्मविश्वास काफ़ी बढ़ जाता है। और जो पहले वो अपनी लाइफ को सोच रहे थे कि ख़त्म हो चुका है, वो दोबारा या तो उसी फील्ड को रीस्टार्ट कर लेते हैं, रिज्यूम कर लेते हैं वहाँ से, या फिर नए फील्ड में अपने क्वालिफिकेशन के अनुसार नई फील्ड को ज्वाइन कर लेते हैं वो।
तो राजेंद्र जी, जो आज इस समय आपके कार्यक्रम को सुन रहे हैं और किसी तरह की दिव्यांगता से ग्रसित हैं, उनके लिए क्या संदेश है आपका?
मैं यही कहना चाहूँगा कि दिव्यांगता के प्रति एक सकारात्मक सोच रखें और ये मान के चलें कि वो क्या-क्या कर सकते हैं इसके लिए तलाश करें, क्या नहीं कर सकते ये ना सोचें कि दिव्यांगता के कारण ये नहीं हो सकता, ये ना सोचें, क्या-क्या कर सकते हैं ये सोचें और खुद भी सोचें और लोगों को भी अवेयर करें कि दिव्यांग ये ये चीज़ कर सकते हैं और उनको जितना हो सके अपॉर्चुनिटी दें, क्योंकि अपॉर्चुनिटी देने के बाद ही मालूम चलेगा कि उनमें कितनी क्षमताएं हैं। मैं ये नहीं बोला हूँ कि बिल्कुल मिरेकल हो जाएगा, दिव्यांगजन बहुत ज़्यादा कुछ कर सकते हैं या विदाउट डिसेबिलिटी कुछ नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों में ही अच्छे क्वालिटी होते हैं, दोनों की ही अलग-अलग स्किल्स होते हैं। तो ये मान के चलें कि समाज का ये जो एक अलग-अलग विविध तरीके के हमारे यहाँ लोग रहते हैं, उन्हीं में से एक दिव्यांगजन भी है और एक विविध इकाइयों में से एक इकाई मान के चलें और एक सकारात्मक सोच रखें।
तो राजेंद्र सिंह नेगी जी, आज आप इस कार्यक्रम में आए और आपने बहुत ही अच्छी बातचीत की और निश्चित तौर पर आपकी इस बातचीत से हमारे जो दिव्यांग साथी हैं, किसी भी रूप की विकलांगता से वो ग्रसित हैं, तो वो ज़रूर प्रोत्साहित होंगे, प्रेरित होंगे और जीवन में कुछ ना कुछ सकारात्मक कर पाएंगे। आपका आकाशवाणी स्टूडियोज आने पर बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, और इस तरह से मुझे यहाँ बुलाया, एक अपॉर्चुनिटी दिया श्रोताओं से जुड़ने का, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आकाशवाणी टीम का भी बहुत बहुत धन्यवाद।